Hello student, welcome to this video. trimasik Pariksha कक्षा 9वीं के लिए विज्ञान के लिए हम पेपर देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप देख सकते हैं पूरा प्रश्न हम इस वीडियो में देखेंगे। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन पेपर कक्षा 9वीं विज्ञान का होने वाला है। देखिए यहाँ पर 75 नंबर का आपका पूर्णांक रहेगा, आपके 3 घंटे आपको समय रहेगा और ये आपके निर्देश हैं जिनके आधार पर क्वेश्चन पेपर आपका बनना है। यहाँ पर देखिए 1 से 30 तक के आपके यहाँ पर क्या रहेंगे, ऑब्जेक्ट क्वेश्चन रहेंगे और 5 से 16 तक 2 अंक के प्रश्न रहेंगे और 17 से 19 तक जो है 3 अंक के प्रश्न रहेंगे। तो देखिए बाईस से बीस से बाईस तक 4 अंक के प्रश्न। तो सभी प्रश्न हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो देखिए सभी हम शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए पेज नंबर 1 है आपका। देखिए सबसे पहले है सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती हैं। 6 अंक के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें। तो देखिए जो सही विकल्प में पूछे गए हैं तो पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती हैं, तो 3 अवस्थाएं होती हैं। अगला प्रश्न देखिए, 2 या 2 से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है, तो क्या कहलाता है, याद रखिएगा इसे हम विलयन कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, तंत्रिका ऊतक की कार्यात्मक इकाई क्या होती है, तो ये होती है आपका न्यूरॉन। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, बल का मात्रक होता है, तो ये होता है न्यूटन। अच्छे से याद कर लीजिए सभी प्रश्न है। ठीक है, कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी, तो ये की थी रॉबर्ट हुक ने। अगला देखते हैं, ठीक है, कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर, अगला प्रश्न देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थान है आपके यहाँ पर देखिए 8 नंबर के पूछे गए हैं। तो संवेग परिवर्तन की दर खाली स्थान के अनुक्रमानुपाती होती है, तो संवेग परिवर्तन की जो दर होती है वो बल के अनुक्रमानुपाती होती है। ठीक है, उसके बाद दूसरा है अनैच्छिक पेशियों को खाली स्थान पेशी भी कहते हैं, तो उन्हें चिकनी पेशी भी कहते हैं। ठीक है, चिकनी पेशी भी कहते हैं, चिकनी। ठीक है, जीवन की मूलभूत जो इकाई होती है वो क्या होती है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो जीवन की मूलभूत इकाई होती है कोशिका। ठीक है, तो कोशिका होती है, यहाँ पर आप भर लेंगे कोशिका। अगला प्रश्न है, टिंडल प्रभाव खालिस्तान विलयन द्वारा प्रदर्शित गुण है, तो ये कोलाइड जो होते हैं, ठीक है, कोलाइड, ठीक है, तो टिंडल प्रभाव किसके द्वारा प्रदर्शित गुण है, तो कोलाइड जो विलयन होते हैं उनके द्वारा प्रदर्शित होता है। तो चलिए देखते हैं आगे के प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, केल्विन खालिस्तान का मात्रक है, तो केल्विन ताप का मात्रक है, याद रखिए ताप का मात्रक। ठीक है, हमारे शरीर में गति के लिए खालिस्तान ऊतक उत्तरदायी होता है, तो हमारे शरीर में गति के लिए जो है यहाँ पर पेशीय जो ऊतक होता है वो उत्तरदायी होता है। ठीक है, तो पेशीय ऊतक इसमें आप भर लेंगे। अगला प्रश्न है, कोलाइड एक खालिस्तान मिश्रण है, तो जो कोलाइड है वो आपका विषमांगी मिश्रण है, तो विषमांगी आपको भर लेना है यहाँ पर, विषमांगी, ठीक है, मिश्रण है। क्लोरोफिल खालिस्तान में पाया जाता है, तो क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है, तो पत्तियों में ये पाया जाता है, तो आप इस प्रकार से पत्तियों में लिख लेंगे यहाँ पर। ठीक है, अगला देखते हैं, आप देखिए सही जोड़ी मिलाना है आपको, सही जोड़ी हम डायरेक्ट इसमें मिलाएंगे। तो देख सकते हैं सही जोड़ी आपकी इस प्रकार से रहने वाली है। तो देखिए सही जोड़ी में आपका पहला हो जाएगा रक्त। तो रक्त क्या होता है, एक तरल संयोजी ऊतक होता है, इससे आप मैच कर लेंगे। रक्त होता है तरल संयोजी ऊतक, ठीक है। तो इसको अब मैच करना है रक्त से, तरल संयोजी ऊतक से मैच कर लेंगे इस प्रकार से। देखिए ये हो जाएगा आपका तरल संयोजी ऊतक, ठीक है। फ्लोएम क्या होता है आपका, फ्लोएम होता है भोज्य पदार्थों का परिवहन, पौधों में भोज्य पदार्थों का परिवहन फ्लोएम से होता है और जाइलम से जल, जल और खनिज लवणों का, ठीक है। उसके बाद गोल्जी काय से मैच करेंगे लाइसोसोम का निर्माण, ठीक है। और उसके बाद क्लोराइड जो कोलाइड जो होता है वो दूध होता है, ठीक है, कोलाइड विलयन होता है। ब्रोमीन आपकी अधातु हो जाएगी और जल का क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन और गति का द्वितीय नियम ये हो जाएगा एफ बराबर एम ए और बर्फ का गलनांक हो जाएगा आपका ये, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सभी मैच कर लीजिए, आपकी सही जोड़ी हो जाएंगी। अब हम देखते हैं देखिए आगे के प्रश्न एक शब्द वाक्य में उत्तर हो जाएंगे आपके, एक शब्द वाक्य में उत्तर। दाब का मात्रक क्या है, तो देखिए मैं सभी आंसर आपको यहीं पर लिख के बताते जाता हूँ। दाब का मात्रक होता है आपका पास्कल, ठीक है। तो पास्कल होता है दाब का मात्रक, पास्कल आप लिख लेंगे। अगला प्रश्न है विसरण को परिभाषित कीजिए। तो विसरण को परिभाषित करना, देखिए दो या दो से अधिक पदार्थों का स्वतः मिलकर एक दूसरे से मिलकर समांग मिश्रण बनाने की प्रक्रिया को विसरण कहते हैं, ठीक है। आप लिख लीजिए, मैं बोल देता हूँ। दो या दो से अधिक पदार्थों का स्वतः एक दूसरे से मिलकर समांग मिश्रण बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, विसरण कहते हैं, ठीक है। मिश्र धातु पीतल के घटकों के नाम लिखना है। तो पीतल के जो घटक होते हैं वो तांबा और जस्ता होता है, तो तांबा प्लस जस्ता आप लिख लेंगे, ठीक है, प्लस जस्ता, ये दोनों ही होते हैं आपके मिश्र धातु पीतल में, ठीक है। अगला है घर्षण बल क्या है, तो घर्षण बल की परिभाषा आपको याद करनी है, ठीक है। तो ये आपको घर्षण बल की परिभाषा आपको यहाँ स्क्रीन पर दिख रही होगी, तो उसको आप देख लेंगे, ठीक है। संवहन ऊतक किसे कहते हैं, तो संवहन ऊतक वे ऊतक होते हैं, ठीक है, जो पौधों में भोज्य पदार्थों तथा खनिज लवणों का आदान, जो खनिज लवणों का परिवहन करते हैं। तो वे ऊतक जो पौधों में भोज्य पदार्थ तथा खनिज लवणों का आदान मतलब सॉरी संवहन करते हैं, उन्हें संवहन ऊतक कहते हैं, ठीक है। तो इसका आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है तीन सौ केल्विन तापमान का डिग्री सेल्सियस में क्या मान होगा, तो इसका देखिए मैं बता दूं आपको तीन सौ केल्विन है तो इसमें से आपको दो सौ तिहत्तर को घटा देना है, तो जो आ जाएगा आपका डिग्री सेल्सियस में माना जाएगा। दस में से तीन गया सात आ जाएगा, दो इसमें बचेगा और यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा, तो सत्ताईस डिग्री सेल्सियस आपका इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपको क्या लिखना है, इसमें लिखना है आपको सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। अब देखिए डीएनए का पूरा नाम, तो डीएनए का पूरा नाम होता है D oxy ribo deoxy ribo nucleic acid, एसिड, ये पूरा नाम हो जाएगा, आप लिख लेंगे। अब देखिए कोशिका सिद्धांत देने वाले वैज्ञानिकों के नाम लिखना है, तो यहाँ पर स्लीडन और स्वान से, स्लीडन और स्वान ने कोशिका सिद्धांत दिया था, ये जरूर याद रखना आप, ठीक है। अब देखिए अब प्रश्न हमारे यहाँ से शुरू हो रहे हैं। ऊर्ध्वपातन कैसे कहते हैं, गुप्त ऊष्मा को परिभाषित कीजिए। तो ये सभी प्रश्न हैं जो हैं, हम इनके आंसर आपको नेक्स्ट पार्ट में प्रोवाइड कराएंगे। सभी प्रश्न आप देख लीजिए, ठीक है। इनके हम आंसर नेक्स्ट पार्ट में देखने वाले हैं। आप सबको पता ही है कि नेक्स्ट पार्ट आपका जल्द ही आने वाला है, तो इनके हम आंसर नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.